राजनीति विज्ञान विषय में आज हम कक्षा बारह के अध्याय द्विध्रुवीयता का अंत का अध्ययन करेंगे। यह बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी के लिए रिवीजन का पाठ्यक्रम है। पहला प्रश्न है, बर्लिन की दीवार कब बनाई गई थी? इसके विकल्प हैं उन्नीस सौ इकसठ, अठारह सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर। बर्लिन की दीवार जो कि शीत युद्ध के एक प्रतीक के रूप में थी, जिसने शीत युद्ध को दो ध्रुवों में विभाजित कर रखा था, यह बर्लिन की दीवार वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में बनाई गई थी। यानी कि यहाँ पर विकल्प क इसका सही उत्तर है। दूसरा प्रश्न है, बर्लिन की दीवार कब गिराई गई थी? इसके विकल्प हैं उनतीस नवंबर 1989, दूसरा है 19 नवंबर 1989, तीसरा है 9 नवंबर 1989 और चौथा विकल्प है 1 नवंबर 1989। जब हम बर्लिन की दीवार बनने की बात करते हैं तो उन्नीस सौ इकसठ में बनी थी और यह 9 नवंबर उन्नीस सौ नवासी यानी कि 1989 में गिराई गई थी। इस तरह से यह कब बनी थी और कब गिराई गई थी यह हमें पता होना चाहिए। तीसरा प्रश्न है, बर्लिन की दीवार लगभग कितनी लंबी थी? इसके विकल्प हैं 120 किलोमीटर, 150 किलोमीटर, 145 किलोमीटर, 180 किलोमीटर। बर्लिन की दीवार लगभग 150 किलोमीटर लंबी थी। यहाँ पर विकल्प ख इसका सही उत्तर है। चौथा प्रश्न है, कौन सी दीवार पूंजीवादी दुनिया और साम्यवादी दुनिया के मध्य विभाजन का प्रतीक थी? इसके विकल्प हैं चीन की दीवार, बर्लिन की दीवार, अमेरिका की दीवार, ब्रिटेन की दीवार। इसका सही उत्तर है बर्लिन की दीवार। बर्लिन की दीवार ने पूंजीवादी दुनिया और साम्यवादी दुनिया को विभाजित कर रखा था। पांचवा प्रश्न है, समाजवादी सोवियत गणराज्य यानी कि सोवियत संघ कब अस्तित्व में आया? इसके विकल्प हैं 1970, 1919, 1917, 1991। समाजवादी सोवियत गणराज्य यानी कि सोवियत संघ वर्ष 1917 में अस्तित्व में आया था। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इसका विभाज-, विभाजन हो गया था यानी कि विघटन हो गया था और यह अस्तित्व में वर्ष 1917 में आया था। छठा प्रश्न है, शीत युद्ध के दौरान किस महाशक्ति की अर्थव्यवस्था योजनाबद्ध और राज्य के नियंत्रण में थी? इसके विकल्प हैं अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, सोवियत संघ। इसका सही उत्तर है सोवियत संघ। सोवियत संघ की जो अर्थव्यवस्था थी वह एक प्लान्ड इकोनॉमी यानी कि योजनाबद्ध थी और वहां पर सारे काम राज्य के नियंत्रण में होते थे, यानी कि यहाँ पर विकल्प घ इसका सही उत्तर है। सातवां प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ उनासी में सोवियत संघ ने किस देश में हस्तक्षेप किया? यानी कि 1979 में किस देश में सोवियत संघ ने हस्तक्षेप किया, हमें बताना है। इसके विकल्प हैं चीन, अफगानिस्तान, भारत, जापान। इसका सही उत्तर है अफगानिस्तान। सोवियत संघ में सोवियत संघ ने अफगानिस्तान में 1979 से लेकर 1989 यानी कि 10 वर्षों तक हस्तक्षेप किया था, जिससे कहीं ना कहीं सोवियत संघ को बहुत नुकसान झेलना पड़ा था। आठवां प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में किसके नेतृत्व में सोवियत संघ के तीन बड़े गणराज्यों रूस, यूक्रेन और बेलारूस ने सोवियत संघ की समाप्ति की घोषणा की? इसके विकल्प हैं गोर्बाचोव, पुतिन, बोरिस येल्तसिन, उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है बोरिस येल्तसिन, यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के तीन बड़े गणराज्य रूस, यूक्रेन और बेलारूस ने सोवियत संघ की समाप्ति की घोषणा की थी। नौवां प्रश्न है, दूसरे विश्व युद्ध के बाद पूर्वी यूरोप के देश किसके अंकुश में आ गए थे? इसके विकल्प हैं अमेरिका, सोवियत संघ, चीन, भारत। इसका सही उत्तर है सोवियत संघ। जो दूसरे विश्व युद्ध के बाद जो शीत युद्ध का दौर चला था उसमें पूर्वी यूरोप के देश सोवियत संघ के अंकुश में थे, वहीं पश्चिमी यूरोप के देश जो है वह पूंजीवादी विचारधारा यानी कि अमेरिका की तरफ थे। दसवां प्रश्न है, सोवियत संघ के पंद्रह गणराज्यों में किस देश का प्रभुत्व था? इसके विकल्प हैं रूस, बेलारूस, यूक्रेन, कजाकिस्तान। सोवियत संघ के जो पंद्रह गणराज्य थे उसमें रूस का प्रभुत्व था, यानी कि जो अन्य देश थे चौदह देश, उनकी उतनी नहीं चलती थी जितनी रूस की चलती थी। इसको लेकर अन्य गणराज्यों में असंतोष भी था और कहीं ना कहीं उनमें संप्रभुता की भावना भी विकसित हुई और इसलिए सोवियत संघ का विघटन का कारण यह बना। ग्यारहवां प्रश्न है, सोवियत संघ का उत्तराधिकारी राज्य कौन बना? इसके विकल्प हैं रूस, बेलारूस, यूक्रेन, कजाकिस्तान। इसका सही उत्तर है रूस, यानी कि सोवियत संघ के विघटन के बाद उसका जो उत्तराधिकारी बना वह रूस यानी कि रशिया बना। बारहवां प्रश्न है, सोवियत संघ के विघटन के बाद कौन सा संगठन बना? यानी कि जब सोवियत संघ का विघटन हुआ उसके बाद बारह राज्यों ने एक संगठन बनाया था, उसका क्या नाम था? इसके विकल्प हैं C I S, C O S, C I N, C S S. जब सोवियत संघ का विघटन हुआ तो इसका विघटन पंद्रह राज्यों में हुआ, जिसमें से बारह राज्यों ने C I S Commonwealth of Independent State बनाया और तीन जो बाल्टिक गणराज्य थे लिथुआनिया, लातविया और एस्टोनिया, वे अलग हो गए थे, वे सी I S में शामिल नहीं थे। तेरहवां प्रश्न है, ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका किसने प्रस्तावित किया? इसके विकल्प हैं येल्तसिन, मिखाइल गोर्बाचोव, पुतिन, उपरोक्त में से कोई नहीं। पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट की जो नीति थी वह मिखाइल गोर्बाचोव के द्वारा प्रस्तावित की गई थी, जहां ग्लासनोस्ट का मतलब था खुलापन और पेरेस्ट्रोइका का मतलब था पुनर्निर्माण। चौदहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन बाल्टिक गणराज्य नहीं है? इसके विकल्प हैं लातविया, लिथुआनिया, एस्टोनिया, रूस। इसका सही उत्तर है रूस। यहाँ पर लात, लातविया, लिथुआनिया और एस्टोनिया ये तीनों ही गणराज्य बाल्टिक गणराज्य हैं। रूस जो है वह बाल्टिक गणराज्य नहीं है।
पंद्रहवां प्रश्न है, एस्टोनिया, लातविया और एस्टोनिया कब नाटो में शामिल हुए? हम जानते हैं कि शीत युद्ध के दौरान अमेरिका ने नाटो यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का गठन किया था उन्नीस सौ उनचास में। तो कब जो है ये जो बाल्टिक गणराज्य है ये नाटो में शामिल हुए हमें बताना है। इसके विकल्प हैं 2005, 2000, 2004, 2001। इसका सही उत्तर है 2004। 2004 में एस्टोनिया, लातविया और ये लिथुआनिया, यहाँ पर दो बार नाम आ गया है एस्टोनिया का, इसको आप ठीक लीजिएगा, लिथुआनिया है नाम। तो लिथुआनिया, लातविया और एस्टोनिया तीन देश हैं बाल्टिक गणराज्य, ये 2004 में शामिल हुए थे। सोलहवां प्रश्न है, सोवियत संघ के विघटन के बाद बने राष्ट्रकुल यानी कि सीआईएस में कितने सदस्य हैं? इसके विकल्प हैं बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। इसका सही उत्तर है बारह। बारह देशों ने राष्ट्रकुल यानी कि सीआईएस का निर्माण किया था। स्वतंत्र राष्ट्रों का राष्ट्रकुल इसे कहा जाता है। सत्रहवां प्रश्न है, दूसरी दुनिया से अभिप्राय है। इसके विकल्प हैं अमेरिका, सोवियत संघ, चीन, भारत। इसका सही उत्तर है सोवियत संघ। जो साम्यवादी देश हैं उन्हें विकसित देशों ने, जिन्हें पहली अपने आप को पहली दुनिया का देश कहा, और जो सोवियत संघ है उनकी व्यवस्था को देखकर आलोचना स्वरूप उन्हें दूसरी दुनिया कहा गया। वहीं जब हम तीसरी दुनिया कहते हैं तो विकासशील और अल्पविकसित देशों को तीसरी दुनिया के देश कहा जाता है। इसलिए दूसरी दुनिया के देश जो साम्यवादी देश थे यानी कि सोवियत संघ उसमें शामिल था, उसको दूसरी दुनिया का देश कहा गया। अठारहवां प्रश्न है, रूस मध्य एशिया के गणराज्य और पूर्वी यूरोप के देशों में पूंजीवाद की ओर संक्रमण का एक खास मॉडल अपनाया गया। विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा निर्देशित इस मॉडल को कहा गया। इसके विकल्प हैं शॉक थेरेपी, शॉक थेरेपी उपरोक्त में से कोई नहीं। जो एक खास मॉडल अपनाया गया था पूंजीवाद का पूंजीवाद का सॉरी साम्यवाद का पूंजीवाद की ओर संक्रमण, तो इसे शॉक थेरेपी नाम दिया था विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा। तो ये आपको याद रखना है, वर्ल्ड बैंक और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा इसे शॉक थेरेपी कहा गया। उन्नीसवां प्रश्न है, भारत और सोवियत संघ के बीच मित्रता संधि किस वर्ष हुई? इसके विकल्प हैं 1980, 1976, 1971, उन्नीस सौ अट्ठानबे। भारत और सोवियत संघ के बीच में मित्रता संधि 1971 में हुई थी, यह 20 वर्षों के लिए थी। आपको याद रखना है कि जो भारत और सोवियत संघ के बीच में 1971 में मित्रता संधि हुई थी वह 20 वर्षों के लिए हुई थी। बीसवां प्रश्न है, भारत के भिलाई, बोकारो और विशाखापत्तनम के इस्पात कारखानों तथा भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स में किसने आर्थिक सहायता दी? इसके विकल्प हैं अमेरिका, सोवियत संघ, चीन, ब्रिटेन। इसका सही उत्तर है सोवियत संघ। भारत की जो भारत की जो आर्थिक मदद की थी उस समय शीत युद्ध के दौरान भिलाई, बोकारो, विशाखापट्टनम के जो इस्पात कारखाने लगे हैं और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स में जो मदद की है वह सोवियत संघ के द्वारा की गई है।
इक्कीसवां प्रश्न है, सोवियत राजनीतिक प्रणाली किस विचारधारा पर आधारित थी? इसके विकल्प हैं पूंजीवादी, साम्यवादी, लोकतांत्रिक, उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है साम्यवादी। सोवियत राजनीतिक प्रणाली जो है वह कम्युनिस्ट यानी कि साम्यवादी विचारधारा पर आधारित थी। बाईसवां प्रश्न है, सोवियत संघ ने किस सैन्य गठबंधन का निर्माण किया था? इसके विकल्प हैं NATO, SEATO, CENTO, Warsaw Pact. Soviet संघ ने नाटो के जवाब में वार्सा पैक्ट बनाया था 1955 में। तेईसवां प्रश्न है, सोवियत संघ में किस राजनीतिक पार्टी का दबदबा था? इसके विकल्प हैं साम्यवादी party, labour party, Republican party, democratic party. Soviet संघ में साम्यवादी पार्टी का दबदबा था। यहाँ पर विकल्प को सही उत्तर है। चौबीसवां प्रश्न है, उन्नीस में किसने सोवियत संघ में सुधारों की शुरुआत की थी? इसके विकल्प हैं Lenin, Stalin, Yeltsin, Mikhail Gorbachev. उन्नीस में सोवियत संघ में जो सुधारों की शुरुआत की थी वह मिखाइल गोर्बाचोव के द्वारा की गई थी और ये जो सुधारों की शुरुआत थी कहीं ना कहीं सोवियत संघ के विघटन के लिए भी उत्तरदायी हो गई थी। पच्चीसवां प्रश्न है, किस दीवार का गिरना शीत युद्ध के अंत का प्रतीक था? इसके विकल्प हैं चीन की दीवार, बर्लिन की दीवार, अमेरिका की दीवार और चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बर्लिन की दीवार। जब 1989 में बर्लिन की दीवार गिरी थी तो कहीं ना कहीं यह शीत युद्ध के अंत का प्रतीक थी। छब्बीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सही नहीं है? यहाँ पर कुछ घटनाओं की जिक्र है और उससे संबंधित वर्ष है। पहला है अफगान संकट 1979, दूसरा है बर्लिन की दीवार का गिरना 1989, तीसरा है सोवियत संघ का विघटन 1981, चौथा है रूसी क्रांति 1917। जब हम इन घटनाओं को देखते हैं तो अफगान संकट 1979 से लेकर 1989 तक चला। बर्लिन की दीवार 9 नवंबर 1989 को गिरी। सोवियत संघ का विघटन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, ना कि उन्नीस सौ इक्यासी में, इसलिए यहाँ पर यह गलत है। रूस की क्रांति 1917 में हुई, यह सही है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर आपको विकल्प ग सोवियत संघ का विघटन उन्नीस सौ इक्यासी लिखना है। सत्ताईसवां प्रश्न है, रूस में कार्यपालिका शक्ति किसके हाथ में है? इसके विकल्प हैं राष्ट्रपति, संसद, न्यायपालिका, किसी के पास नहीं। रूस में जो एग्जीक्यूटिव पावर है, कार्यपालिका शक्ति है, वहां के राष्ट्रपति के पास होती है। यहाँ पर विकल्प को इसका सही उत्तर है। अट्ठाईसवां प्रश्न है, बहुध्रुवी विश्व से क्या अभिप्राय है? इसके विकल्प हैं शक्ति का एक केंद्र, दूसरा है शक्ति के दो केंद्र, तीसरा है शक्ति के कई केंद्रों का होना, चौथा है उपरोक्त सभी। जब हम मल्टीपोलर वर्ल्ड की बात करते हैं तो इसका अर्थ है शक्ति के कई केंद्रों का होना। जब सोवियत संघ का विघटन हुआ था तो कुछ समय के लिए भले ही अमेरिका का दबदबा था, अमेरिका का वर्चस्व था, लेकिन वर्तमान में हम जिस व्यवस्था में रहते हैं वह बहुध्रुवी विश्व की व्यवस्था है।
उनतीसवां प्रश्न है, सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति कौन थे? इसके विकल्प हैं येल्तसिन, गोर्बाचोव, पुतिन, स्टालिन। इसका सही उत्तर है मिखाइल गोर्बाचोव। सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचोव थे। यहाँ पर विकल्प ख सही है। तीसरा प्रश्न है, क्यूबा मिसाइल संकट के समय सोवियत संघ का नेतृत्व किसके पास था? इसके विकल्प है निकिता क्रुश्चेव, लेनिन, गोर्बाचोव, ब्रेझनेव। इसका सही उत्तर है निकिता क्रुश्चेव। जब क्यूबा मिसाइल संकट हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, तो उस समय निकिता क्रुश्चेव जो है सोवियत संघ का नेतृत्व कर रहे थे। अब हम इसके अति लघु प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। पहला प्रश्न है, बर्लिन की दीवार कब और किसके द्वारा गिराई गई? बर्लिन की दीवार 9 नवंबर 1989 को पूर्वी जर्मनी, आपको याद रखना है कि इस दीवार ने पूर्वी जर्मनी और पश्चिमी जर्मनी को विभाजित किया था। पूर्वी जर्मनी माने साम्यवादी गुट और पश्चिमी जर्मनी माने विकसित देशों का गुट या पूर्वी जर्मनी पूंजीवादी विचारधारा से संबंधित जो लोग हैं वो पश्चिमी जर्मनी में रहते थे और सोवियत संघ की साम्यवादी व्यवस्था वाले लोग पूर्वी जर्मनी में रहते थे। तो बर्लिन की दीवार 9 नवंबर 1989 को पूर्वी जर्मनी के लोगों के द्वारा, यानी कि जो साम्यवादी विचारधारा वाले लोग थे, उनके द्वारा गिराई गई। दूसरा प्रश्न है, शॉक थेरेपी का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो शॉक थेरेपी का शाब्दिक अर्थ है आघात लगाकर उपचार करना। तीसरा प्रश्न है, इतिहास की सबसे बड़ी गराज सेल से क्या अभिप्राय है? तो शॉक थेरेपी से जो सोवियत संघ की जो अर्थव्यवस्था थी वह तहस नहस हो गई थी, जिससे राज्य के नियंत्रण से जो औद्योगिक ढांचा था वो धीरे धीरे करके निजी हाथों में, प्राइवेट हाथों में चला गया। इससे क्या हुआ कि वहां के जो 90% उद्योग थे उनको औने पौने दामों में बेचा गया, जिसे इतिहास की सबसे बड़ी गराज सेल कहा गया। यानी कि 90% उद्योगों को औने पौने दामों में बेचा जाना इतिहास की सबसे बड़ी गराज सेल कहलाई। अगला प्रश्न है, मध्य एशिया में कौन सा देश 10 वर्षों यानी कि 2001 तक गृह युद्ध की चपेट में रहा? तो मध्य एशिया में तजाकिस्तान, आपको याद रखना है, तजाकिस्तान जो है 10 वर्षों तक गृह युद्ध की चपेट में रहा। अब हम आगे के लघुत्तर प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। सोवियत संघ के विघटन के बाद बने सीआईएस के सदस्य देशों के नाम लिखिए। तो जो 12 सदस्य देश थे उनके नाम हमें बताने हैं। तो जो 12 सदस्य देश थे उसमें रूस, Belarus, Ukraine, Armenia, Azerbaijan, Moldova, Kazakhstan, Kyrgyzstan और तजाकिस्तान, उसके बाद तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान और जॉर्जिया। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ये 12 देश थे। फिर दोबारा इनका अध्ययन करेंगे। रूस, Belarus, Ukraine, Armenia, Azerbaijan, Moldova, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, Georgia. Georgia जो है उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रकुल का सदस्य बना था। तो कभी-कभी इनमें से दो तीनों के नाम पूछे जाते हैं कि सीआईएस में कौन से देश शामिल थे उनका नाम लिखिए। तो कुछ देशों के नाम आपको पता होना चाहिए।
अगला प्रश्न है, मिखाइल गोर्बाचोव के कार्यों को लिखिए। जो मिखाइल गोर्बाचोव, जो कि सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति 1985 से 1991 तक थे, इनके कार्य निम्नलिखित थे। पहला, इन्होंने आर्थिक सुधारों के लिए पैरास्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट की नीति अपनाई थी ताकि आर्थिक और राजनीतिक सुधार किया जा सके। दूसरा, अमेरिका के साथ हथियारों की होड़ में शामिल हो गए थे। अफ़गानिस्तान से इन्होंने सेना को वापस बुला लिया था, जो हमने अभी बात कर रहे थे कि 1979 से लेकर 89 तक अमेरिका, सॉरी, सोवियत संघ की सेना ने अफ़गानिस्तान में हस्तक्षेप किया था। तो 10 सालों तक वहाँ सोवियत संघ को काफी नुकसान हुआ, तो मिखाइल गोर्बाचोव ने वहाँ से सेना वापस बुला ली थी। उसके बाद जर्मनी के एकीकरण में ये सहायक रहे और शीत युद्ध की समाप्ति में इनकी अहम भूमिका मानी जाती है। और हम जानते हैं कि मिखाइल गोर्बाचोव को उनके द्वारा किए गए जो शांति के कार्य थे उसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज भी मिला था। अगला प्रश्न है, सोवियत प्रणाली से क्या अभिप्राय है, इसकी प्रमुख विशेषताओं को लिखिए। जब हम सोवियत संघ की बात करते हैं, यूएसएसआर की बात करते हैं, तो रूस में 1917 की जो समाजवादी क्रांति हुई थी उसके बाद जो है सोवियत संघ अस्तित्व में आया था। कभी-कभी एक नंबर प्रश्न पूछा जाता है कि सोवियत संघ कब अस्तित्व में आया, तो सोवियत संघ वर्ष 1917 में अस्तित्व में आया था। जिस समय देश में विश्व, जिस समय विश्व में अधिकांश देशों में पूंजीवादी विचारधारा यानी कि कैपिटलिस्टिक आइडियोलॉजी का प्रसार बहुत तेजी से हो रहा था, उसके विरोध में एक नई व्यवस्था जिसे हम बोलते हैं साम्यवादी का उदय सोवियत संघ में हुआ। यह व्यवस्था सोवियत प्रणाली के नाम से जानी जाती है। तो सोवियत प्रणाली जो है 1917 की व्यवस्था से सोवियत संघ यानी कि रूस से शुरू हुई थी। अब इसकी विशेषता क्या है? पहला है समाजवाद के आदर्शों पर देश का निर्माण। जो देश बनेगा वह सोशलिज्म यानी कि समाजवाद पर के आदर्शों पर बनेगा। समतामूलक समाज होगा, सबको एक नजर से देखा जाएगा। निजी संपत्ति की संस्था को समाप्त किया जाएगा, किसी प्रकार की निजी संपत्ति नहीं होगी, सार्वजनिक संपत्ति होगी। राज्य और पार्टी की संस्था कम्युनिस्ट पार्टी को प्राथमिक महत्व देना, किसी अन्य राजनीतिक दल या विपक्ष को जगह नहीं थी वहां पर, मतलब एक ही पार्टी थी, कम्युनिस्ट पार्टी। अगला है योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था जो कि राज्य के नियंत्रण में थी। वहां की जो अर्थव्यवस्था थी वो प्लान्ड थी, योजनाबद्ध थी और उस पर राज्य का नियंत्रण था। अब जब हम बात करते हैं वहां पर संसाधनों की, तो वहां की संचार प्रणाली, ऊर्जा संसाधन, लोहा, इस्पात, मशीनरी और उत्पाद में उन्नत दर्जा उसको प्राप्त था। सुव्यवस्थित विशाल आवागमन प्रणाली, वहां पर जो आने जाने की व्यवस्था थी वो भी बड़ी विशाल थी और सुव्यवस्थित थी। घरेलू उपभोक्ता उद्योग जिसमें पिन से लेकर कार तक, ऐसा माना जाता है कि वहां पर पिन से लेकर कार तक सभी वस्तुओं का उत्पादन किया जाता था। हालांकि ये वस्तुएं गुणवत्ता के लिहाज से पश्चिमी देशों की तुलना में कम स्तर की थी। मतलब हम ये कह सकते हैं कि सोवियत संघ में पिन से लेकर कार तक की वस्तुएं तो बनती थी, लेकिन जब हम इनकी क्वालिटी की बात करते हैं, गुणवत्ता की बात करते हैं, तो गुणवत्ता के नजरिए से ये वैसी नहीं थी जैसे पश्चिमी देश अपनी वस्तुएं बनाते थे। यानी कि कहने का मतलब क्या हुआ कि जो पश्चिमी देशों की वस्तुएँ थी, उनकी गुणवत्ता अच्छी थी और जो सोवियत संघ में वस्तुओं का निर्माण होता था, पिन से लेकर कार तक तो सभी का होता था, लेकिन उनकी गुणवत्ता उतनी अच्छी नहीं थी। नौवां है, सरकार द्वारा अपने नागरिकों को समाज कल्याण की सुविधाएँ जैसे स्वास्थ्य सुविधा, शिक्षा, बच्चों की देखभाल आदि की व्यवस्था की जाती थी। वहाँ पर वृद्धावस्था पेंशन मिलती थी। अगला है, इस व्यवस्था में लोकतंत्र और अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं थी। ये बात सही है कि सोवियत संघ में आपको बोलने की और अभिव्यक्त करने की आज़ादी नहीं थी, जिससे लोग अपनी असहमत को अक्सर चुटकुलों और कार्टूनों के माध्यम से प्रदर्शित करते थे। यानी कि लोगों को अगर कोई बात अच्छी नहीं लगती थी तो फिर वो वहाँ पर चुटकुलों का और कार्टूनों का सहारा लेते थे ताकि जो है राज्य का विरोध किया जा सके। इस तरह से आपको पढ़ना है। अगला प्रश्न है, भारत और सोवियत संघ के संबंधों की विवेचना कीजिए कि भारत और सोवियत संघ के संबंध किस प्रकार के थे। भारत और सोवियत संघ के संबंध शीत युद्ध के दौरान विश्व जब दो गुटों में बट गया था तो भारत उस समय गुटनिरपेक्ष था और दोनों महाशक्तियों से जो है उसके मधुर संबंध थे, यानी कि भारत ने अमेरिका और सोवियत संघ के साथ मधुर संबंध स्थापित किए और अपने राष्ट्रीय हितों के अनुसार उसने निर्णय लिया। कुछ विचारक भारत का झुकाव सोवियत संघ की ओर मानते हैं, उसके उन्होंने कारण दे रखे हैं। पहला है आर्थिक संबंध। जब भारत को भारत को आर्थिक सहायता की ज़रूरत थी, या हम ये कह सकते हैं भारत में कंपनियाँ लगाने की बात आई थी, तो सोवियत संघ ने भारत के सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों में अपना सहयोग दिया। इसमें भिलाई, बोकारो, विशाखापट्टनम के जो इस्पात कारखाने हैं और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल जैसी मशीनरी संयंत्रों में आर्थिक और तकनीकी सहायता सोवियत संघ के द्वारा दी गई थी। दोनों ही देशों के मध्य व्यापार से भारत की विदेशी मुद्रा में भी बढ़ोतरी हुई थी, जिससे भारत को आर्थिक विकास हुआ। यानी कि सोवियत संघ ने उस समय भारत से कहा कि हम आपके साथ रुपये में व्यापार करेंगे, जिससे भारत और सोवियत संघ का जो व्यापार था वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा। दूसरा है राजनीतिक संबंध। जब राजनीतिक संबंधों की बात आती है तो सोवियत संघ ने संयुक्त राष्ट्र संघ में कश्मीर के मसले पर हमेशा भारत का समर्थन दिया है। यानी कि जम्मू कश्मीर के मामले में हमेशा सोवियत संघ भारत के साथ खड़ा रहा। सन उन्नीस सौ इकहत्तर में दोनों देशों के बीच में मैत्री संधि हुई थी 20 वर्षों के लिए। अभी हमने इस पर चर्चा की थी कि 1971 में भारत और सोवियत संघ के बीच में, भारत और सोवियत संघ के बीच में मैत्री संधि हुई थी जो कि 20 वर्षों के लिए थी। इसे हम treaty of friendship and cooperation कहते हैं। सैन्य संबंध, सोवियत संघ ने भारत को सैन्य साजो सामान भी दिए, यानी जिससे भारत को अपने उपकरण बनाने में मदद मिली। चौथा है सांस्कृतिक संबंध। जब हम कल्चरल रिलेशन की बात करते हैं तो सोवियत संघ में हिंदी फ़िल्मों और भारतीय संस्कृति को लेकर बहुत ही उत्सुकता देखी जाती है। भारतीय लेखक और कलाकारों ने भी बड़ी संख्या में सोवियत संघ की यात्रा की है। यानी कि भारत के जो कलाकार हैं, अमिताभ बच्चन, राज कपूर और इस तरह के जो बड़े कलाकार हैं, उनको रूस में यानी कि सोवियत संघ में बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता था। अगला प्रश्न है, शॉक थेरेपी से क्या अभिप्राय है? इसके परिणामों की व्याख्या कीजिए। जब हम शॉक थेरेपी की बात करते हैं तो सोवियत संघ के विघटन के बाद वहाँ की जो साम्यवादी व्यवस्था थी वो किसमें बदल रही थी? पूंजीवादी व्यवस्था में। तो जो ये संक्रमण हो रहा था, इससे जो ये संक्रमण हो रहा था रूस में, मध्य एशिया में और पूर्वी यूरोप के देशों में जिस मॉडल को अपनाया गया था, उस मॉडल को विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने शॉक थेरेपी कहा था। यानी कि आपको यह बात याद रखनी है कि शॉक थेरेपी किसने कहा? विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने। शॉक थेरेपी का शाब्दिक अर्थ होता है आघात लगाकर उपचार करना। दूसरी दुनिया, फिर शब्द आ गया दूसरी दुनिया दूसरी दुनिया माने साम्यवादी देश। दूसरी दुनिया के देशों में शॉक थेरेपी का की जो गति थी, यानी कि शॉक थेरेपी का जो तरीका था वो अलग अलग रही, यानी कि सबका एक जैसा रूप देखने को नहीं मिला। किसी देश में तेज़ी के साथ पूंजीवादी व्यवस्था स्थापित हुई, किसी के धीरे धीरे हुई। तो यानी कि सोवियत संघ के देशों में जो शॉक थेरेपी थी उसका असर जो है अलग अलग रहा। अब हम बात करते हैं शॉक थेरेपी के परिणामों की। शॉक थेरेपी से जो रूस की मुद्रा थी, रूसी मुद्रा रूबल, उसमें गिरावट आ गई। पहला कारण इसका यह था परिणाम। दूसरा था नब्बे प्रतिशत उद्योगों को निजी हाथों या कंपनियों को बेच दिया गया। राज्य की संपदा का अब निजीकरण हो गया। जैसे पहले संपदा क्या थी? सार्वजनिक थी, सरकारी थी, अब वो निजी हाथों में चली गई है। साम्यवादी व्यवस्था का पूंजीवाद में परिवर्तन हो गया। धीरे धीरे करके जो नेता थे, साम्यवादी विचारक थे, उनका झुकाव भी धीरे धीरे करके पूंजीवाद की ओर जाने लग गया। अगला है अगला है सामूहिक फार्म का निजी फार्म में परिवर्तन, यानी कि जो पहले कलेक्टिव फॉर्म थे अब वो प्राइवेट फॉर्म में बदलने लग गए। यानी कि कहीं ना कहीं आप लोग को जो है सरकारी नौकरी ना मिल करके प्राइवेट लोगों के अंडर में काम करना पड़ेगा। छठा प्रश्न है, मुक्त व्यापार की धारणा का विकास, जिसमें यह माना जाने लगा कि अधिक से अधिक व्यापार करके विकास संभव हो सकता है। अब पूंजीवादी व्यवस्था आ गई है तो फ्री ट्रेड होगा, यानी कि अब अब जो व्यापार है उस व्यापार में किसी प्रकार की अड़चन नहीं आएगी, जिससे यह माना जाने लगा कि अधिक से अधिक व्यापार करके ही विकास किया जा सकता है। यानी कि अगर आपको अपना विकास करना है तो आपको अधिक से अधिक व्यापार करना चाहिए। फिर अगला है <clears throat> वित्तीय खुलापन और मुद्राओं की आपसी परिवर्तनता हुई। फिर है सकल घरेलू उत्पाद, जिसे हम जीडीपी में बोलते हैं, उसमें गिरावट आ गई रूस में। और अगला पॉइंट है समाज कल्याण की पुरानी व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया। जैसे वहाँ पहले जो बुज़ुर्ग थे, जो अपाहिज थे या जो काम नहीं कर पाते थे, उनके लिए पुरानी व्यवस्था थी, उनको पुरानी पेंशन दी जाएगी, समाज कल्याण के काम उनके लिए किए जाएँगे। तो जब वहाँ पूंजीवादी व्यवस्था आई तो इस व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया। अगला है, कई देशों में एक माफिया वर्ग उभरा जिसने अधिकतर आर्थिक गतिविधियों को अपने नियंत्रण में ले लिया। एक माफिया वर्ग जिसे हम बिचौलिया बोलते हैं, वह उभर कर सामने आया और जिसने आर्थिक गतिविधियों को अपने नियंत्रण में ले लिया। अगला है, अमीर और गरीब लोगों के बीच विभाजन हो गया, अर्थात आर्थिक असमानता बढ़ने लगी। जब साम्यवादी व्यवस्था थी तो वहाँ पर गरीब से गरीब को भी न्याय दिलाने की कोशिश जाती थी, उसके अधिकारों को उच्च तक पहुँचाया जाता था। लेकिन अब जब पूंजीवादी व्यवस्था आ गई, अब तो यह है कि जो जितना व्यापार करेगा, जितना वो अपने लिए कर सकता है, उतना वो आगे बढ़ेगा। यानी कि कहीं ना कहीं जो पूंजीवादी व्यवस्था आई, उससे समाज में आर्थिक असमानता बढ़ने लग गई। अगला प्रश्न है, सोवियत संघ के विघटन के कारणों की व्याख्या कीजिए। कि सोवियत संघ जो कि एक महाशक्ति था और जिसने 1945 से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक सोवियत अमेरिका को टक्कर दी थी, अचानक उसका विघटन उन्नीस सौ इक्यानवे में किन कारणों से हो गया? पहला है मिखाइल गोर्बाचोव की ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका की नीति। जो मिखाइल गोर्बाचोव ने खुलापन और ग्लासनोस्ट की नीति अपनाई थी, उससे इसका विभाजन हुआ। अर्थव्यवस्था की खराब स्थिति, सोवियत संघ की जो अर्थव्यवस्था थी, इकोनॉमी थी, उसकी स्थिति खराब हो गई थी। सोवियत संघ द्वारा पूर्व में परमाणु हथियारों पर अनावश्यक व्यय किया, यानी कि सोवियत संघ में जब जिस समय पैसे की आवश्यकता थी, उस समय तक सोवियत संघ उन पैसों को परमाणु हथियारों पर लगा चुका था। अगला है बाल्टिक गणराज्यों का रूस में विलय। जो जो बाल्टिक गणराज्य थे, जिन्होंने शीत युद्ध के दौरान सोवियत संघ में शरण ली थी, लेकिन बाद में इनकी, इनमें जो है संप्रभुता की भावना जागने लगी, तो उन्होंने जो है रूस से अलग होने की कोशिश की, जिससे रूस की जो एकता थी, अखंडता थी, वो बाधित हुई। अगला है रूस में खाद्यान्न संकट। रूस में जो खाने पीने की चीजें थी उनका संकट आने लग गया। नेतृत्व का अभाव, अब रूस के पास लेनिन, स्टालिन, क्रुश्चेव, ब्रेझनेव जैसे नेता नहीं रहे। जो मिखाइल गोर्बाचोव थे वो बड़े उदारवादी नेता थे। अगला है सातवां, अफगानिस्तान में 10 वर्षों तक सोवियत संघ का विघटन, यानी कि अफगानिस्तान में 10 वर्षों तक सोवियत संघ की सेना रही, जिससे सोवियत संघ को काफी आर्थिक नुकसान झेलना पड़ा। आठवां पॉइंट है सोवियत संघ में साम्यवादी विरोधी शक्तियों का उदय। धीरे धीरे करके सोवियत संघ में ही साम्यवाद की विचारधारा को लेकर जो है विरोधी सुर उठने लग गए। अगला है पूंजीवाद के प्रति आकर्षण। अब लोगों का जो झुकाव भी था वह पूंजीवादी वस्तु के प्रति ज्यादा बढ़ने लग गया था, जिससे साम्यवादी व्यवस्था को खतरा उत्पन्न हो गया। दसवां है राष्ट्रवादी भावनाओं और संप्रभुताओं की भावनाओं का उभार हुआ, यानी कि जो नेशनलिज्म की भावना थी और जो संप्रभुता की भावना थी वह बढ़ने लग गई थी। अगला है सोवियत संघ के विघटन के परिणामों की व्याख्या कीजिए। जब सोवियत संघ का विघटन हुआ तो उसके क्या-क्या परिणाम निकले? तो पहला है विश्व एक ध्रुवी बन गया, अब अमेरिका का वर्चस्व स्थापित हो गया, क्योंकि दूसरी महाशक्ति सोवियत संघ उसको जो टक्कर देती थी अब समाप्त हो गई है। तो अगला है सोवियत संघ का उत्तराधिकारी रूस बना और उसे संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थायी सदस्यता मिल गई, यानी कि सोवियत संघ का उत्तराधिकारी रूस बना और रूस को जो है सोवियत संघ में स्थायी सदस्यता मिल गई। अगला है सोवियत संघ से पृथक होने वाले बारह गणराज्यों ने राष्ट्रकुल यानी कि सीआईएस का निर्माण किया, तो बिल्कुल सही है। चौथा प्रश्न है, सॉरी चौथा पॉइंट है, विश्व में साम्यवादी व्यवस्था धीरे धीरे समाप्त होने लग गई। अब देखा ना कि जब शीत युद्ध के दौरान पूंजीवादी विचारधारा और साम्यवादी विचारधारा में संघर्ष चल रहा था, तो साम्यवादी व्यवस्था ने जल्दी हथियार डाल दिए और यानी कि धीरे धीरे करके समाप्त होने लग गई। फिर अगला पॉइंट है सोवियत संघ के सैन्य गठबंधन वार्सा पैक्ट की समाप्ति हो गई। वो जब शीत युद्ध का की समाप्ति हुई तो उसी समय हमने उन्नीस सौ इक्यानवे में ही वार्सा पैक्ट को समाप्त कर दिया। नवीन राज्यों का उदय हुआ, नाटो के सदस्यों की संख्या में वृद्धि हुई, विश्व में पूंजीवादी विचारधारा का प्रसार हुआ। एक देश जिन्हें सोवियत संघ द्वारा सहायता मिलती थी, उनकी आर्थिक स्थिति काफी खराब हो गई। तो ये कई कारण हैं जिनको देखकर हमें लगा कि सोवियत संघ का जो परिणाम था विघटन का, वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण था, बहुत ही खतरनाक था, जिससे साम्यवादी व्यवस्था चरमरा गई। अब है बारहवां अगला प्रश्न, भारत जैसे देशों के लिए सोवियत संघ के विघटन के क्या परिणाम हुए? मतलब जो भारत जैसा देश है, आखिर उसका एक पुराना मित्र सोवियत संघ, उसका विघटन हो गया, वह टूट गया है, अब उस पर क्या फर्क पड़ेगा? तो यहाँ पर विकल्प हैं, पॉइंट है, पहला है, भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था के स्थान पर अब नई उदारवादी आर्थिक नीति को महत्व देना प्रारंभ कर दिया, क्योंकि भारत की जो आजादी के बाद अर्थव्यवस्था में स्थिति थी वह मिश्रित थी, उसमें पूंजीवादी विचारधारा भी थी, उसमें साम्यवादी विचारधारा भी थी। लेकिन सोवियत संघ के विघटन के बाद क्या हुआ कि जो अर्थव्यवस्था थी उसमें उदारीकरण या लिबरल इकोनॉमिक पॉलिसी आने लगी। दूसरा है, भारत और अमेरिका के संबंधों में सुधार आया। शीत युद्ध के दौरान भारत का झुकाव सोवियत संघ की ओर था, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में जब सोवियत संघ का विघटन हुआ तो भारत और अमेरिका के संबंधों में भी सुधार आया। भारत ने सोवियत संघ के उत्तराधिकारी रूस के साथ भी अच्छे संबंध स्थापित किए। इन संबंधों से भारत को हथियार और वैज्ञानिक परियोजना में सहायता मिली थी। अगला है, मिली। अगला है, भारत की विदेश नीति अब सोवियत संघ से अलग हुए सभी गणराज्यों के साथ नए रूप में संबंध स्थापित किए। जो आप भारत की जो फॉरेन पॉलिसी है, आप भारत ने जो सोवियत संघ के अपने घटक राज्य थे, जिसमें हम बेलारूस को ले सकते हैं, यूक्रेन को ले सकते हैं, तो तजाकिस्तान को ले सकते हैं, तो इन देशों के साथ आप भारत के संबंध नए रूप में स्थापित हो रहे थे, क्योंकि पुराना जो संबंध था वह सोवियत गणराज्य के साथ था, सोवियत संघ के साथ था, लेकिन अब जो है पंद्रह जो उसके घटक हैं, इकाइयां हैं, उनके साथ भारत का संबंध रहेगा। पांचवा है, वैश्विक स्तर पर अब पूंजीवादी व्यवस्था को महत्वपूर्ण माना जाने लगा। भारत में इसके बाद उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण का युग प्रारंभ हो गया। तो यानी कि इसके बाद भारत में एलपीजी, इसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं LPG, liberal liberal liberalisation, privatisation और ग्लोबलाइजेशन, यानी कि उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण की नीति देखने को मिली उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद। अगला प्रश्न है, शीत युद्ध के पश्चात भारत रूस संबंधों का विवरण दीजिए। जब शीत युद्ध समाप्त हुआ, शीत युद्ध के पश्चात भारत और रूस के संबंध किस प्रकार के रहे, हमें लिखना है। पहला है, भारत को ऊर्जा संसाधनों, तेल और अन्य ईंधन की प्राप्ति हुई। दूसरा, भारत कश्मीर विवाद पर संयुक्त राष्ट्र संघ में रूस का भारत को समर्थन अभी भी जारी है। भारत को आतंकवाद के निपटने के लिए रूस का सहयोग मिल रहा है। रूस में भारतीय संस्कृति का प्रचार प्रसार हो रहा है। अगला है, रूस ने भारत और चीन के बीच शक्ति संतुलन को बनाए हमेशा भारत की मदद की है। यानी कि किस तरह से भारत और चीन के बीच में शक्ति संतुलन, बैलेंस ऑफ पावर रहे, यह एक तरफा ना रहे, तो इसके लिए भी रूस हमेशा भारत का साथ देता है।
अगला है, रूस द्वारा भारत को सैनिक साजो सामान उपलब्ध करा, कराया जाता है। फिर सातवां पॉइंट है, भारत रूस से हथियार खरीदने के लिए बाजार की भूमिका निभाता है। तो कहीं ना कहीं हथियारों के लिए हमारे लिए बाजार के रूप में भी है। रूस द्वारा भारत को क्रायोजेनिक रॉकेट का निर्यात किया गया है। दोनों देशों में वैज्ञानिक और तकनीकी के क्षेत्र में कई महत्वपूर्ण परियोजना में कार्य किया जा रहा है। और दसवां पॉइंट है, भारत ने रूस की विदेश नीति का समर्थन किया है। रूस और यूक्रेन युद्ध में भारत ने तटस्थता की भूमिका निभाई है। रूस और यूक्रेन का जो युद्ध हुआ था उसमें भारत ने तटस्थ यानी कि न्यूट्रल होकर भूमिका निभाई, वह किसी एक के पक्ष में नहीं गया। आज की इस प्रश्न पत्र में अध्याय में हमने जो प्रश्न पढ़े हैं ये परीक्षा के दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह हमारा रिवीजन का वीडियो है। इसी तरह से हम जितने भी अध्याय हैं सबका रिवीजन करेंगे ताकि परीक्षाओं तक आप पूरी तरह से तैयार हो जाएं। ये सभी प्रश्न महत्वपूर्ण हैं, आप इनको अपनी नोटबुक में नोट कीजिएगा ताकि परीक्षा के समय आप इनका रिवीजन कर सकें। आज के प्रश्न पत्र में इतना ही, धन्यवाद।